Hello students, how are you all? Hopefully fine. Students, हमने अपनी लास्ट वीडियो में जो टॉपिक स्टार्ट करा हुआ है वो है इवेंट्स इन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। आप लोगों को याद होगा हमने इवेंट स्टार्ट करे हुए थे, pre fertilization events, fertilization events and the post fertilization events की हमने डिस्कशन करनी है। pre fertilization events के हम गैमेटोजेनेसिस तक डिस्कस कर चुके थे, राइट? तो हमने उसमें क्या क्या डिस्कस करा था, हमने बताया था कि जो गैमीट्स हैं they are they are always haploid, clear, हमेशा वो हैप्लॉइड होंगे। इसके अलावा जो गैमीट्स हैं they are produced by meiosis, लेकिन जो इंडिविजुअल हैप्लॉइड होगा उसके गैमीट्स हमेशा माइटोसिस से बनेंगे। और इसी दौरान हमने डिस्कस करा था एक टॉपिक सेक्सुअलिटी इन ऑर्गेनिजम्स। आपको याद होगा हमने terms monoecious, dioecious, bisexual, unisexual discuss करी थी, लेकिन स्टूडेंट्स थोड़ी सी कुछ डायग्राम्स डिस्कस करनी रह गई थी, हम उसको पहले डिस्कस कर लेते हैं। स्टूडेंट ये, स्टूडेंट्स ये जो है हमारे पास कारा का, कारा एक एल्गी होती है, उसका ये डायग्राम बना हुआ है, उसका जो रिप्रोडक्टिव हमने स्ट्रक्चर्स दिखा रखे हैं यहाँ पे, ये है ऊगोनियम और ये है एंथ्रीडियम। अगर दोनों सेक्सेस मेल और फीमेल एक ही प्लांट पे हैं तो that would be monoecious, right. बेटा ये आप जो देख रहे हो ना कारा में, ये स्ट्रक्चर, ये बीच वाला, ये ऊगोनियम है, ये इसकी लेटरल ब्रांचेज होती हैं, ये इसकी मेन ब्रांच है और ये इसके प्रोटेक्टिव सेल्स होते हैं। और ये जो ऊपर आप देख रहे हो ये वाले फाइव होते हैं, ये, ये होते हैं इसके corona cells, right, corona cells होते हैं। और बिल्कुल इसके नीचे देखो आप, ये है एंथ्रीडियम। बेटा एंथ्रीडियम के अंदर जो है वो एटलीस्ट अबाउट ट्वेंटी थाउजेंड से लेकर फिफ्टी थाउजेंड तक जो है वो, we can say antherozoids या मेल गैमीट्स जो हैं वो बनते हैं, राइट। स्पर्म्स जो हैं या मेल गैमीट्स जो हैं वो twenty thousand to fifty thousand बनते हैं। और ऊगोनियम ये रहा, क्लियर। जो बेटा ऊगोनियम होता है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम कहते हैं नॉक्यूल, नॉक्यूल बोलते हैं, ये एन है नॉक्यूल। वेयर एज जो एंथ्रीडियम होता है उसको क्या बोलते हैं, ग्लोब्यूल। शेप ही देख लो उसकी कितने राउंडेड सी है, राइट। जो कलर होता है एंथ्रीडियम का that would be about orange to reddish सा कलर होता है, क्लियर। जो एंथ्रीडियम का कलर होता है that would be somewhat orange to reddish colour, right. So ये मैं डिस्कस कर लिया। तो अगर मैं कारा की स्ट्रक्चर ऐसे ड्रॉ करके बताऊं तो कुछ इस तरह से इसकी स्ट्रक्चर होती है कारा की। सी, ये आपकी एनसीईआरटी में बनी हुई है।
ये आप देख ही रहे हो जो मैंने सेक्शन ड्रॉ करा है, ये, ये वाला सेक्शन ड्रॉ करा हुआ है यहाँ पे, क्लियर। तो ये जो कारा है दैट इज मोनोइशियस प्लांट। तो हम अभी ये जो डिस्कस कर रहे हैं वो पढ़ रहे हैं हम diversity of sexuality in organisms. अब हम बात करेंगे मार्केंशिया की। स्टूडेंट्स, आपने मार्केंशिया में सु-, के बारे में सुना होगा, आपने प्लस वन में ब्रायोफाइट्स पढ़े होंगे, राइट। मार्केंशिया, राइट, मार्केंशिया के ऐसे नीचे राइजॉइड्स होती हैं जो उसको सबस्ट्रेटम में फिक्स करने के लिए हेल्प करती हैं। ये मिड्रिब है और गैमा कप्स होते हैं, राइट, जिसके बीच में बड्स होती हैं, एसेक्सुअल बड्स होती हैं। ये, ये डाइकॉटमी है, राइट, और ये मिड्रिब है। और अगर हम देखें जो, अ, ब्रायोफाइट मार्केंशिया है उस पे जो सेक्स ऑर्गन्स आते हैं वो एक प्लांट पे, एक मतलब थैलस पे एक ही होगा। जैसे अगर ये मैं यहाँ पे ड्रॉ करूँ, सी दिस इज, ये जो स्टॉक होती है, आपको याद होगा मैंने बताया हुआ है पहले भी, स्टॉक के लिए हम टर्म यूज़ करते हैं फोर। सो दिस इज एंथ्रीडियोफोर, एंथ्रीडियोफोर। ये मैं इसके दोबारा लिख देती हूँ, antheridiophore. Four is a term use for the stalk. तो it mean this is male thallus. And next rhizoids, same वैसे ही। और यहाँ पे जो मैं ड्रॉ कर रही हूँ नाउ, अब मैं क्या ड्रॉ करूँगी, आर्केगोनियोफोर, डीप लोब्ड होती है ये, राइट, उससे। सो दिस इज आर्केगोनियोफोर। तो ये क्या हो गया, फीमेल थैलस। तो अगर ये दोनों मेल और female sex organ separate separate individual पे हैं, देखो मेल थैलस अलग है, फीमेल थैलस अलग है, so the condition is dioecious, right.
Dioecious. Okay, तो दो कंडीशन क्या है? डाइशियस। तो पहले वाली कंडीशन क्या थी? मोनोइशियस थी। क्लियर? और अगर मैं बात करूं अर्थवॉर्म की, तो अर्थवॉर्म में दोनों सेक्सेस एक ही इंडिविजुअल में होते हैं, क्योंकि अर्थवॉर्म क्या होता है बेटा? हर्माफ्रोडाइट होता है। अर्थवॉर्म इज हर्माफ्रोडाइट, तो वो उसको हम क्या कह सकते हैं? It is bisexual. Whereas जो कॉकरोच होता है वो क्या होता है बेटा? यूनिसेक्सुअल। यूनिसेक्सुअल होता है, मतलब उसमें एक इंडिविजुअल में एक ही सेक्स होता है, आइदर मेल कॉकरोच होगा या फीमेल कॉकरोच होगा, राइट। अगर मैं फ्लावर्स की बात करूं कुछ, अ, यहाँ पे मैं एग्जांपल लूँगी स्वीट पोटैटो के फ्लावर की, क्योंकि वो एनसीईआरटी में भी गिवन है, राइट। जो स्वीट पोटैटो का फ्लावर होता है उसमें दोनों होते हैं। स्वीट पोटैटो, स्वीट पोटैटो का साइंटिफिक नेम होता है आइपोमिया बटाटाज, राइट। उसमें ये बाइसेक्सुअल होता है, मतलब के स्टेमन भी होंगे और कार्पल भी होंगे। क्लियर? तो ये हमारी डिस्कशन जो है वो अब हो चुकी है। अब हम, आपको याद होगा अभी हम डिस्कस कर रहे थे टॉपिक कौन सा, गैमेटोजेनेसिस ही, जो किस में आता है, that is the pre fertilization events. तो प्री फर्टिलाइजेशन मतलब फर्टिलाइजेशन से पहले पहले क्या होना चाहिए, एक तो गैमेटोजेनेसिस, गैमीट्स तो बन गए लेकिन अब उसको ट्रांसफ़र भी तो होना है। तो नाउ हमारा जो pre fertilisation events का सेकंड पार्ट है that is gamete transfer, right, that is gamete transfer. तो हम बात कर रहे थे अभी गैमीट ट्रांसफ़र की। बेटा गैमीट ट्रांसफ़र, अब गैमीट्स को ट्रांसफ़र करना है। नॉर्मली क्या होता है बेटा, जो मेल गैमीट होता है वो मोटाइल होता है, छोटा होता है, उसके पास फ्लैजिला हो सकता है, राइट, वो मूव करेगा, स्कैंटी साइटोप्लाज्म होता है, राइट, तो वो काफ़ी हल्का होता है, लाइट इन वेट होता है, तो वो मूव कर सकता है। लेकिन जो फीमेल गैमीट होता है बेटा वो स्टेशनरी होता है, राइट, वो मूव नहीं कर सकता। It means male gametes को ही फीमेल गैमीट तक आना पड़ेगा। लेकिन अभी देखो हमने कहा है मेल गैमीट मोटाइल होता है, फीमेल गैमीट स्टेशनरी होता है, बट ये हर एक केस में नहीं होता है ऐसा। जैसे कुछ एल्गी और कुछ फंजाई में बेटा ये मेल और फीमेल गैमीट दोनों ही क्या होते हैं, मोटाइल होते हैं। Male and female gametes both are motile, दोनों ही क्या होंगे बेटा, मोटाइल होंगे। क्लियर? और there is a need of medium, एक मीडियम की रिक्वायरमेंट होगी so that gametes can reach, right, so that gametes can move through, तो गैमीट्स जो हैं वो मूव कर पाएँगे। तो बेसिकली वो मीडियम क्या होता है? बेसिकली वो मीडियम होता है water, right? So water is the medium. Like in case of, uh, water जो है एज अ मीडियम रिक्वायर्ड होता है for algae, bryophytes and pteridophytes. So algae, bryophytes and pteridophytes, they require water as a medium so that their antherozoids can or their sperms or their male gametes can swim up to the female gamete. लेकिन हमें ये भी पता है बहुत सारे मेल गैमीट जो हैं वो फीमेल गैमीट तक पहुंच ही नहीं पा-, पाएंगे या पाते, तो प्रोबेबिलिटी जो है वो कम हो सकती है। हम कह सकते हैं प्रोबेबिलिटी को बढ़ाने के लिए जो मेल गैमीट्स हैं वो बहुत ज़्यादा नंबर में प्रोड्यूस होते हैं, थाउजेंड टाइम्स ज़्यादा प्रोड्यूस होते हैं as compare to female gamete, ताकि थाउजेंड में से कोई दो तीन चार एटलीस्ट कुछ तो पहुंचेंगे। अगर प्रोड्यूस ही दो या तीन हुए या चार हुए तो हो सकता है वो पहुंचे ही नहीं, क्योंकि प्रोबेबिलिटी कम हो जाएगी। अब प्रोड्यूस इतने ज़्यादा नंबर में आ रहे हैं, हो रहे हैं, तो वो पहुँच सकते हैं, राइट? क्लियर? सो एल्गी, ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट्स जो हैं वो उनमें वाटर का मीडियम चाहिए होता है फॉर स्विम करने के लिए, और large number of male gametes they however fail to reach the female gamete. So इस लॉस को कॉम्पनसेट करने के लिए जो मेल गैमीट्स होते हैं they are produced, male gametes are produced in, uh, large amount या लार्ज नंबर्स। मेनली हम कह सकते हैं कि that several thousand times than the female gamete. So that is several thousand times than female gametes, right? तो ये बात हम कर रहे थे अभी एल्गी, फंजाई एंड ब्रायोफाइट्स की। तो अल्टीमेटली गैमीट को ट्रांसफ़र इसलिए होना पड़ेगा क्योंकि उसको फिजिकली मीट करना है with the, uh, male, uh, female gamete के साथ। तो जो फिजिकली मीटिंग होगी उसी से ही तो क्या होएगी, फर्टिलाइजेशन, राइट? लेकिन अब हम एल्गी, ब्रायोफाइट्स की बात कर चुके हैं, अब हम बात करेंगे सीड प्लांट्स की। बेटा सीड प्लांट्स स्पर्मेटोफाइट्स बोलेंगे इनको हम, राइट? तो एक तो ये जो पहले वाले थे ये तीनों जो थे that are they come under, that is they come under cryptogamae, right? Phanerogamae की बात करेंगे हम, सीड प्लांट्स की बात करेंगे। बेसिकली चाहे तो बेटा जिम्नोस्पर्म्स हों, चाहे हों एंजियोस्पर्म्स, जिम्नोस्पर्म्स चाहे एंजियोस्पर्म्स, बेटा दोनों में ही जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं ना वो प्रोड्यूस होते हैं। Pollen grains are basically the carriers of male gamete, right? तो मेल गैमीट को कैरी कौन करेगा?
पॉलन ग्रेन्स कैरी करेंगे, राइट। तो अगर हम देखें कि ओवरी, ये ओवरी है, स्टाइल है और ये क्या है, स्टिग्मा। बेटा stigma is basically the, uh, landing platform, landing platform for the pollen grain. तो पॉलन ग्रेन यहाँ पे आके क्या हो गया, लैंड हो गया, राइट। सिमिलरली बेटा अगर मैं बात करूँ जो पॉलन ग्रेन है वो अब फीमेल की ओवरी के अंदर जो ओव्यूल है उसको वहाँ तक पहुँचना होगा, ओव्यूल के अंदर, because ovule के अंदर क्या है बेटा, एग है, राइट। तो ये क्या है स्ट्रक्चर, ओव्यूल। ओव्यूल के अंदर जो जिसके साथ मीटिंग होनी है वो है एग। तो बेसिकली वो कैसे अब वहाँ तक पहुँचेगा, by formation of what, pollen tube. Pollen tube की क्या होएगी, फॉर्मेशन होएगी। और बीच में इसके क्या होते हैं, मेल गैमीट्स होते हैं। तो मेल गैमीट जो है फीमेल गैमीट मतलब एग के साथ फ्यूज़ करके क्या बना देगा, जाइगोट बना देगा। सो जो पॉलन ग्रेन्स एंथर में प्रोड्यूस हुए थे, we know that anther, ये बेटा ये हमारे पास ये एंथर लोब्स होती हैं और ये हमारे पास क्या है, फिलामेंट टुगेदर, ये it is स्टेमन। तो स्टेमन के एंथर लोब्स में क्या बनते हैं बेटा, पॉलन ग्रेन्स बनते हैं। जब एंथर मैच्योर हो जाता है यानी कि स्टेमन मैच्योर हो जाता है, वो बर्स्ट कर जाता है। बर्स्ट करने से पॉलन ग्रेन्स बाहर आ जाते हैं। बाहर आने पे वो अब, अ, जो स्टिग्मा है उस पे लैंड कर सकते हैं। अब अगर तो फ्लावर बाइसेक्सुअल हो फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, बाइसेक्सुअल है तो क्या होना है, बाइसेक्सुअल है तो एक ही फ्लावर में दोनों चीज़ें हैं, राइट, उसके पास दोनों चीज़ें हैं, that is स्टेमन वाला पोर्शन भी है और ओवरी वाला पोर्शन भी है, राइट, यानी कि मेल और फीमेल गैमीट्स दोनों अवेलेबल होंगे। तो there is not a issue. तो यहीं से बर्स्ट होंगे और यहीं पे ही क्या कर जाएँगे, फॉल कर जाएँगे। सो, जो सेल्फ फर्टिलाइजिंग प्लांट्स जैसे कि, अ, सेल्फ फर्टिलाइजिंग प्लांट जैसे कि अगर हम एग्जांपल लें, अ, पी की, राइट, उसमें पॉलन ग्रेन्स जो है बहुत ईजिली ट्रांसफ़र हो जाते हैं because stigma काफ़ी क्लोज पड़ा होता है, क्लियर। और अगर हम बात करें जो पॉलन ग्रेन्स हैं जैसे ही वो गिरे, गिरेंगे, जैसे शेड होंगे साथ के साथ वो स्टिग्मा के कांटेक्ट में आ जाएँगे। लेकिन प्रॉब्लम किस में आएगी अब, अगर हमारे पास कैसा प्लांट हो, कैसा फ्लावर हो, यूनिसेक्सुअल, तो उसके पास एक ही सेक्स होगा। मान लो उसके पास सिर्फ और सिर्फ कौन सा सेक्स है अभी, ये वाला, ये एक फ्लावर जो मैं ड्रॉ कर रही हूँ यहाँ पे, it is only having the female part. तो फीमेल पार्ट है लेकिन मेल पार्ट नहीं है। लेकिन दूसरे फ्लावर में सी मेल पार्ट है लेकिन कौन सा पार्ट नहीं है? ऑब्वियसली फीमेल पार्ट नहीं है, राइट right? तो इसके जो पॉलन ग्रेन्स रिलीज होंगे तो that must be, that must have to be reach up to the stigma of that particular plant of the same species. But how is it possible? Yes, it is possible via pollination. Pollination is a transfer of the pollen grains from anther to the stigma, right? This is known as pollination. बेटा अब ये पॉलिनेशन तो उस केस में भी हो रही है, ये भी तो पॉलिनेशन ये ट्रांसफर हो रहे हैं, लेकिन here it is cross pollination. वो कौन सी थी? That is self pollination. तो क्रॉस पॉलिनेशन जो है उसके बेटा वो अपने आप से नहीं हो सकती, उसके लिए क्या होने चाहिए हमारे पास? कुछ agents. So there is requirement of agents for cross pollination, क्योंकि अगर पॉलन ग्रेन्स को पहुंचना है तो उसके लिए कोई एजेंट भी होना चाहिए, because pollen grains के पास कोई ऐसा मीडियम नहीं होगा ना कि वो खुद चल के जा सकें, तो they will have some agent जिस, जिसके थ्रू वो पहुंच सकते हैं स्टिग्मा के पास, राइट। तो that agent may be biotic हो सकता है एजेंट, या फिर, या फिर क्या हो सकता है एबायोटिक। बेटा abiotic is the absence of living, मतलब ये किसके थ्रू होगा? That is through wind and water के थ्रू। लेकिन बायोटिक जैसे लिविंग ऑर्गेनिज्म के थ्रू, फॉर एग्जांपल जैसे कि बैट्स के थ्रू, बर्ड्स के थ्रू, इंसेक्ट्स के थ्रू, राइट, एंट्स के थ्रू, स्नेल्स के थ्रू। क्लियर? तो जो मेजोरिटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स होते हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म जो बायोटिक एजेंट की तरह एक्ट करते हैं, वो बेसिकली कौन होते हैं? Insects, right. So cross pollination में जो है वो एजेंट की रिक्वायरमेंट होगी। सो पॉलन ग्रेन, जैसे कि मैंने बताया था अभी, पॉलन ग्रेन जो है वो जर्मिनेट करेगा स्टिग्मा के ऊपर, राइट। पॉलन ट्यूब के अंदर मेल गैमीट्स होंगे, मेल गैमीट्स ओव्यूल तक पहुंचेंगे और ओव्यूल तक जाकर मेल गैमीट्स जो हैं वो रिलीज हो जाएंगे नियर द एग, राइट। तो फिर फर्टिलाइजेशन का इवेंट जो है वो हो जाएगा ख़त्म। क्लियर? लेकिन अगर हम बात करें इन डाइशियस एनिमल्स, अब मैं एनिमल्स की बात कर रही हूँ, डाइशियस एनिमल्स। सो डाइशियस एनिमल्स कौन से होंगे? जिनके मेल और फीमेल गैमीट अलग-अलग इंडिविजुअल में होंगे, राइट। जैसे कि ह्यूमन बीइंग है ना, मेल अलग फीमेल अलग, कॉकरोच मेल कॉकरोच अलग फीमेल कॉकरोच अलग। तो जो ऐसे एनिमल्स हैं उन्होंने क्या बेटा कुछ स्पेशल ऐसा मैकेनिज्म इवॉल्व करा होगा for gamete transfer. There is a evolvement of some special mechanism for gamete transfer. Like for example अगर मैं बात करूँ ह्यूमन बींग्स की, a copulatory organ penis, inserts semen into female's body. So gamete transfer के लिए copulatory organs are required, right? और ये भी एक बात हमें देखनी पड़ेगी कि जो सक्सेसफुल ट्रांसफ़र जो है वो बहुत ज़रूरी होगा ताकि जो गैमीट्स हैं वो बिल्कुल पास में आ जाएं और फ्यूज़ होके फ्यूज़ हो जाएं, राइट। सो तभी जाके क्या होएगी, फर्टिलाइजेशन होगी। क्लियर? तो ये था हमारा यहाँ तक, that is अब हमारा यहाँ पे pre fertilisation event ख़त्म हुआ है अब, यानी कि इसमें हमने एक तो गैमीटोजेनेसिस के बारे में डिस्कस कर लिया, एक हमने गैमीट किसके बारे में, गैमीट ट्रांसफ़र के बारे में डिस्कस कर लिया। Okay, bye bye.